हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वालों कि अगर आपके मोबाइल में डेटा ओर रहता है और फिर भी अगर आपके मोबाइल में जीयो सिनेमा का एप्लिकेशन यहाँ पर नहीं चलता है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक करेंगी तो इसके बारे में मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं आप सभी को बताता हूँ कि कैसे आप लोग यहाँ पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगी तो यहाँ पर दोस्तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको जो है सबसे पहले अपने mobile पर play store को open करके यहाँ से आपको Geo Cinema का जो अप है आप लोग यहाँ पर उसको update कर लीजिए अगर आप लोग ने बहुत दिनों से update नहीं किया तो आप लोग इसको update कर लीजिए और अपडेट करने के बाद भी अगर problem आता है तो इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पर अपने mobile में network connection को check कर लेना है क्योंकि कभी-कभी जो है अगर आपके mobile में network नहीं रहता है तो इसके वज़े से ही आपको यहाँ पर problem आ जाता है तो आप लोग यहाँ पर अपने mobile में network को जो है check कर लेजिए और उसके बाद भी अगर आपकी problem solve नहीं हो रही है तो आप लोग यहाँ पर एक बार जो है setting को open करिए setting को open करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को application में जाना है application में जाने के बाद यहाँ पर आपको all application पर क्लिक करना है और उसके बाद फिर यहाँ पर आप लोगों को इस तरीके से जो है geo cinema लिक के search कर लेना है और open कर लेना है open करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरीके से दिखाई देगा तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पर Mobile Data and Wi-Fi का Option आता है तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करिए और उसके बाद यहाँ पर आपको Background Data को Enable करना है क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि अगर आपके फोन में यह Enable नहीं रहता है तो इसके वज़े से ही आपको Problem आता है तो आपके Mobile में जो Geo Cinema का App है वो Background में आपका Data Access नहीं कर पाता है तो आप लोग यहाँ पर इसको Enable कर लिजिए और उसके बाद फिर यहाँ पर आपको अगर जो है इतना सब कुछ करने के बाद अगर आपकी Problem Solve नहीं होती है तो तब आपको यहाँ पर अपने यहाँ पर Geo Cinema का App को Force Stop यहाँ पर कर लेना है तो उसके बाद यहाँ पर आपकी Problem Solve हो जाएगी